जहाँ पूरी उमीर थी कि लोग सभा चुनाओ के रिसर्च के बाद EVM का मुद्दा उठेगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ चार जून को न सही सोले जून को सही विपक्ष ने एक बार फिर EVM का मुद्दा उठा दिया है अखलेश श्रियादब ने भी EVM पर सवाल उठा दिये हैं अखलेश श्रियादब ने भी EVM पर सवाल उठा रही है बीजेपी बताए EVM की जिद के पीछे की वज़े क्या है जिसके बाद बीजेपी ने इस पर करारा पलट वार भी किया है आपको इस रिपोर्ट के जरीए दिखाते हैं कि EVM को लेकर अब ये लड़ाई कहां तक पहुंची है अमेरिका में EVM के खलाफ इलॉन मस्क के ट्वीट पर नया सियासी घमासान शुरू हो गया है इलॉन मस्क के ट्वीट के बाद कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने EVM पर एक बार फिर से सवाल खड़े किये है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर राहूल गांधी ने पोस्ट किया भारत में EVM में एक ब्लैक बॉक्स है और किसी को भी उसकी जाज करने की इजाजत नहीं है हमारी क्युनावी प्रक्रिया में पारदर्शिता को लेकर गंभीर चिंताएं जताई जा रही है राहूल गांधी ने मुंबई में एक प्रत्याशी के समर्थकों की तरफ से की गई गड़वडी से जुड़ी ख़वर शेयर करते हुए लिखा जब संस्थाओं में जवाब देही की कमी होती है तो लोग तंत्र एक दिखावा वन जाता है अब आपको बताते हैं कि राहूल ने सोशल मीडिया पर क्या लिखा भारत में EVM एक ब्लैक बॉक्स है और किसी को भी उसकी जाच करने की अनुमती नहीं है हमारी चुनावी प्रक्रिया में पारदर्शिता को लेकर गंभीर चिंताएं ब्यक्त की जा रही है जब संस्थानों में जवाब देही की कमी हो जाती है तो लोगतंत्र एक दिखावा बन जाता है और धोखा धड़ी का शिकार हो जाता है हालाकि मुंबई में EVM को मोबाइल से अनलॉक करने की रिपोर्ट पर चुनाव आयोग कह चुका है कि EVM का मोबाइल से कोई कनेक्शन नहीं है और EVM की काउंटिंग के लिए किसी कोड की जरूरत नहीं पड़ती EVM पर नए स्यासी बवाल के बीच समाजवादी पार्टी के निता अखलेश यादब ने सोशल मीडिया पर लिखा है टेकनोलोजी समस्याओं को दूर करने के लिए होती है अगर वही मुश्किलों की वजह बन जाए तो इसका इस्तेमाल बंद कर देना चाहिए आज जब विश्व के कई चुनाओं में EVM को लेकर गरवरी की आशंका जाहिर की जा रही है और दुनिया के जाने माने टेकनोलोजी एक्सपर्ट्स EVM में हिरा फेरी के खतरे की ओर खुले आम लिख रहे हैं तो फिर EVM के इस्तेमाल के जिद के पीछे की वज़ए क्या है ये बात भाजबाई साफ करें टेसला के CEO एलन मस्क ने EVM पर सवाल उठाने के बाद से हड़कम्प मचा है मस्क ने दावा किया था कि EVM को हैक किया जा सकता है इसे अमेरिकी चुनाओं से हटा दिया जाना चाहिए हलाकि मस्क ने अपने दावों के समर्थन में कोई सबूत नहीं दिया है मस्क ने ये बात अमेरिका के राश्रपती पत्केव मिदवार रोबर्ट एफ केनेडी जूनियर की एक पोस्ट को रिवीट करके कही अमेरिका में नॉमबर में राश्रपती चुनाओं होने EVM पर राहूल गांधी और टेसला के CEO इलोन मस्क के सवाल उठाने के बाद BJP ने इस पर पलटवार किया है BJP नेता राजीव चंद्रशेखर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट कर इलोन मस्क के दावों को कलत बताया राजीव चंद्रशेखर ने लिखा कि एलोन मस्क का विचार अमेरिका और अन्य जगह पर लागू हो सकता है जहां वो इंटरनेट से जोड़ी वोटिंग मशीने बनाने के लिए नियमित कंप्यूट प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हैं लेकिन भारत ये EVM कस्टम डिजाइन, सुरक्षित और किसी भी नेटवर्क या मीडिया सलग है कोई कनेक्टिवीटी नहीं, कोई ब्लूटूट, वाइफाई, इंटरनेट नहीं है राजीव जंद्रशेखर का साफ कहना है कि EVM के लिए भारत में सबसे वरुस्त व्यवस्था है अब देखना है कि EVM पर शुरू हुआ ये नया विवाद, कहां तक जाता है निउज 18 के लिए विरो डिपो